आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
नमस्कार दोस्तों, आज का हमारा सवाल है समाकलन एक्स स्क्वायर माइनस चार बटा एक्स की घात चार प्लस चौबीस एक्स स्क्वायर प्लस सोलह गुणा डी एक्स बराबर है। तो आइए इस सवाल को हल करते हैं। तो यहाँ पर समाकलन का मान ज्ञात करना है तो सबसे पहले दिए गए समाकलन को i के बराबर मानूंगा तो i बराबर आ जाएगा समाकलन, और यहाँ पर हम एक्स स्क्वायर ऊपर भी उभयनिष्ठ लेंगे और एक्स स्क्वायर नीचे भी उभयनिष्ठ लेंगे, तो एक्स स्क्वायर से एक्स स्क्वायर कैंसिल हो जाएगा, अंश में आ जाएगा एक माइनस चार बटा एक्स स्क्वायर बटा हर में हमारे पास आ जाएगा एक्स स्क्वायर प्लस सोलह बटा एक्स स्क्वायर और प्लस का चौबीस और गुणा में आ जाएगा डी एक्स। अब नीचे हर में अगर मैं स्क्वायर बनाऊं तो यह आ जाएगा हमारे पास i बराबर समाकलन, अंश में आ जाएगा हमारे पास एक माइनस चार बटा एक्स स्क्वायर और गुणा में आ जाएगा डी एक्स बटा नीचे हमारे पास आ जाएगा एक्स स्क्वायर प्लस सोलह बटा एक्स स्क्वायर, इसको मैं लिख सकता हूँ एक्स प्लस चार बटा एक्स का होल स्क्वायर और ये आ जाएगा हमारे पास एक्स स्क्वायर प्लस सोलह बटा एक्स स्क्वायर और प्लस का आठ, तो चौबीस में से आठ यूज कर लूंगा तो हमारे पास कितना बचेगा, केवल सोलह बचेगा, तो ये आ जाएगा प्लस का सोलह और सोलह को मैं लिख सकता हूँ चार का स्क्वायर। अब एक्स प्लस चार बटा एक्स को टी मान लूंगा, x प्लस चार बटा एक्स को टी मान लूंगा, x प्लस चार बटा एक्स बराबर टी, तो इसका अवकलन करूंगा तो x का अवकलन वन प्लस चार बटा एक्स का अवकलन माइनस का चार बटा एक्स स्क्वायर, चार कांस्टेंट है और x एक बटा एक्स का अवकलन हो जाएगा माइनस का एक बटा एक्स स्क्वायर और गुणा में आ जाएगा dx बराबर dt, तो जो अंश है वो हमारे पास dt में चला जाएगा और हर में इसकी जगह t आ जाएगा, तो समाकलन का मान आ जाएगा i बराबर समाकलन dt और बटे में आ जाएगा, यहाँ पर आ जाएगा हमारे पास t, तो ये आ जाएगा t स्क्वायर प्लस चार का स्क्वायर। अब one upon x square plus a square का जो समाकलन होता है, समाकलन dx बटा x square plus a square, इसका सूत्र होता है हमारे पास एक बटा ए टेन इनवर्स एक्स बटा ए प्लस सी, क्योंकि अनिश्चित समाकलन है तो यहाँ पर x की जगह तो t है और a का मान है चार, तो समाकलन का मान आ जाएगा i बराबर एक बटा चार टेन इनवर्स टी बटा चार प्लस सी। अब t हमने माना था x प्लस चार बटा x को t माना था, तो t की जगह x प्लस चार बटा x रखूंगा तो i का मान आ जाएगा i बराबर एक बटा चार टेन इनवर्स x प्लस चार बटा एक्स और बटे में आ जाएगा चार और प्लस सी, और यहाँ पर x लघुत्तम आएगा तो ये आ जाएगा एक्स स्क्वायर प्लस चार बटा एक्स, एक्स स्क्वायर प्लस चार बटा एक्स और नीचे चार से गुणा हो जाएगा तो ये आ जाएगा tan inverse x square plus चार और बटे में आ जाएगा चार एक्स। तो ये हमारे पास दिए गए फलन के समाकलन का मान आ जाएगा। धन्यवाद।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET, IIT, JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।